Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम coindcx का जो futures trading है इसको लाइव करके देखने वाले हैं। futures trading लाइव यहाँ पर करेंगे और आपके सारे जो सवाल हैं futures trading से रिलेटेड उन सारे सवालों का जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाला है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर पता ही है कि यहाँ पर जो futures trading होती है वो यूएसडीटी में होती है, ठीक है। तो आपको फंड्स वगैरह ऐड करने के बाद यहाँ पर यूएसडीटी खरीदनी पड़ती है। जैसे कि मैंने आपको दिखाने के लिए दो सौ रुपये की यहाँ पर यूएसडीटी खरीद ली है। हम करेंगे यहाँ पर, देखेंगे पूरा प्रोसेस। तो आपको यूएसडीटी खरीदनी होती है, उसके बाद आप फ्यूचर्स में जाते हैं और यहाँ पर आपको ये सारी क्रिप्टोज दिख जाती हैं। आप सर्च भी कर सकते हैं जो भी आप चाहते हैं। जैसे मान लेते हैं बिटकॉइन ही, तो यहाँ पर ये दिख जाता है, ठीक है। शिबा इनू भी था वहाँ पर। तो इस तरीके से आप जिसमें भी चाहो आप कर सकते हो, आपकी अपनी रिसर्च और आपकी मर्जी होगी। ये कोई सलाह मशवरा ऐसा कुछ भी नहीं है, बस मैं प्रोसीजर दिखा रहा हूँ कैसे क्या क्या होता है, ठीक है। कोई रिसर्च वगैरह मैंने कुछ नहीं कर रखी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो futures trading के बेसिक्स आपको पता होंगे। जैसे मैं यहाँ पर डॉज कॉइन छोटी crypto है उसी का एग्जांपल लेते हैं। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। सबसे पहले ये जो twenty x, twenty x, five x, ten x लिखा हुआ है ना, लेवरेज है ये, ठीक है। तो इसका मतलब होता है कि आप यहाँ पर पोजीशनिंग में ज़्यादा पोजीशनिंग ले सकते हैं कम मार्जिन देने के साथ। इन सब बातों के बारे में अभी हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे मैं चाहता हूँ डॉज में फ्यूचर्स करना, तो futures trading इसका अपने आप में ही जो नाम है उसी में अर्थ पूरा समझ में आता है, ठीक है। फ्यूचर्स का मतलब फ्यूचर में ये ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना बेसिकली। फ्यूचर में ये जो डॉज कॉइन है वो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, मैं वो यहाँ पर प्रेडिक्ट करता हूँ, futures trading कहलाती है वो। तो मैंने जैसे बाय लॉन्ग यहाँ पर क्लिक करा तो इसका मतलब है मेरे हिसाब से डॉज कॉइन ऊपर जाना चाहिए। फ्यूचर में डॉज कॉइन अगर नीचे जाता है और मैंने बाय लॉन्ग का कॉन्ट्रैक्ट खरीद रखा था तो मुझे LOSS होगा, ठीक है। और एक पॉइंट के बाद लिक्विडेशन एक प्राइस होता है, अगर उससे नीचे चला गया जो डॉज कॉइन है तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट ही सेल हो जाएगा और मार्जिन में मैंने जितने भी यहाँ पर ले रखे थे यूएसडीटी वो पूरे के पूरे खत्म हो जाएंगे, मेरा LOSS हो जाएगा बेसिकली। और अगर मैंने सेल शॉर्ट करा और फिर मतलब डॉज कॉइन नीचे जाना चाहिए, सेल शॉर्ट मैंने करा और डॉज कॉइन ऊपर जाने लगा तो भी मेरा यहाँ पर LOSS हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम आते हैं अंदर। जैसे यहाँ पर आपने अपनी रिसर्च वगैरह जो भी है कर रखी होगी तो आपके हिसाब से मान लेते हैं डॉज कॉइन ऊपर जाना चाहिए, तो बाय लॉन्ग पे आपने जैसे क्लिक करा, फिर यहाँ पर ये चीज़ें आ जाती है, लास्ट ट्रेडेड प्राइस और फिर ये पोजीशनिंग, लेवरेज, बैलेंस और ये your margin, ठीक है। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जो futures trading होती है उसके अंदर अपने आप में आप कोई crypto खरीद या बेच नहीं रहे होते, ठीक है। आप एक तरीके से फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं कि ये ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी। तो हमने यहाँ पर बाय लॉन्ग कर रखा है तो मेरे हिसाब से ये ऊपर जानी चाहिए। तो यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्ट बनता है जिसे कहते हैं पोजीशनिंग लेना, ठीक है। पोजीशनिंग साइज मतलब ये जो एक तरीके से जा रही है लहर सी है, उसमें उस पॉइंट पे अपनी पोजीशन ले लेना, ठीक है। अब वो पोजीशन में आप कितने भी अपने जो है अमाउंट यहाँ पर पुट कर सकते हो, लगा सकते हो। जितनी ज़्यादा आपकी पोजीशनिंग उतने ही ज़्यादा आपके यहाँ पर मार्जिन जाएंगे, ठीक है। मार्जिन जो मेन अमाउंट होगा ना, ये मार्जिन जो यहाँ पर जाएगा आपका उसी के ऊपर आपको प्रॉफिट या लॉस होगा। जैसे कि आईपीएल वगैरह में होता है, मतलब ये एग्जांपल थोड़ा रेलिवेंट नहीं है, थोड़ा अलग है, वो सट्टे जैसा हो जाता है, लेकिन हम एग्जांपल यहाँ पर थोड़ा सा ले सकते हैं। जैसे किसी बंदे ने ये प्रेडिक्ट करा कि ये जो क्रिकेटर है, ये जो बैट्समैन है, ये सिक्स मारेगा और उसने सिक्स मार दिया, तो बेसिकली इसने जो पैसा लगा रखा था ना उस बैट पे कि ये सिक्स मारेगा तो मेरे इतने का मुझे प्रॉफिट होगा, ठीक है। आपको भी पता है कि पाँच हज़ार रुपये के ऊपर दस परसेंट प्रॉफिट होना और पचास हज़ार रुपये के ऊपर दस प्रॉफिट परसेंट प्रॉफिट होना दोनों अलग अलग चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी ज़्यादा आप पोजीशनिंग लेते हो उतना ही ज़्यादा यहाँ पर आपका मार्जिन बढ़ता है। लेकिन अब अगर यहाँ पर पोजीशनिंग तो आप ज़्यादा ले रहे हो लेकिन आपके पास मार्जिन उतना नहीं है, मतलब बैलेंस जो है वो उतना ज़्यादा नहीं है देने के लिए, तो यहाँ पर लेवरेज काम में आती है, ठीक है। और आपको पता ही है कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। लेवरेज जितनी ज़्यादा बढ़ जाती है उतना ही ज़्यादा आपका लिक्विडेशन जो प्राइस है वो बहुत नीचे करीब आ जाता है। ये क्या होता है मैं आपको अभी बताता हूँ। जैसे यहाँ पर आपने जैसे पोजीशनिंग में यहाँ पर मिनिमम छः होती है, मैंने छः की जगह यहाँ पर दस ले लिया, ठीक है। तो मुझे टेन एक्स लेवरेज पे मुझे देने पड़ेंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन USDT के आसपास, ठीक है। अगर मैंने लेवरेज को इसको कम कर दिया, फाइव एक्स कर दिया, तो मुझे वन पॉइंट नाइन USDT देने पड़ते हैं। लेवरेज यहाँ पर बहुत ही क्रूशियल, ज़रूरी और इम्पोर्टेंट भाग निभाता है। यहाँ पर मैं लेवरेज जैसे जैसे बढ़ाता हूँ तो मेरे मार्जिन, आप यहाँ देखते रहना ध्यान से, मेरे मार्जिन यहाँ कम होते रहते हैं। लेवरेज यहाँ पर मैंने अगर पूरी ले रखी है तो मुझे मतलब वन परसेंट ले रखी है, वन एक्स, तो यहाँ पर नाइन USDT देने पड़ेंगे। लेवरेज बढ़ाते बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं और मेरा जो मार्जिन है वो कम होता चला जा रहा है, आपको दिख ही रहा होगा ध्यान से आप अगर देखो तो। और फिर उसके नीचे लिक्विडेशन प्राइस, और अगर आप अब लिक्विडेशन प्राइस को बहुत ध्यान से देखो और ये ध्यान रखो कि 0.2 जो ये लिखा हुआ लास्ट ट्रेडेड प्राइस है, ठीक है, 0.2 है वो, और मैं जैसे जैसे यहाँ पर लेवरेज जैसे वन एक्स है तो ये 0.002 है, मतलब जो लिक्विडेशन प्राइस है और जो मार्केट का एक्चुअल प्राइस है उसमें बहुत बड़ा अंतर है। जैसे जैसे मैं लेवरेज बढ़ा रहा हूँ तो यहाँ पर ये लिक्विडेशन प्राइस है, देखो अपने आप बढ़ता चला जा रहा है। अगर आप देखो तो ये देखो करीब आता चला जा रहा है, 0.2 के करीब आता चला जा रहा है, देखो। और जैसे मैं टेन एक्स कर लेता हूँ तो कितना करीब है, 0.19 है, थोड़ा सा इधर ये खिसका जो डॉज कॉइन है और मेरा ये कॉन्ट्रैक्ट सेल आउट हो जाएगा। तो मार्जिन जितना ज़्यादा आप ले लेते हो उतना ही लिक्विडेशन प्राइस आपका जो ओरिजिनल प्राइस है उसके करीब आ जाता है। और जैसे ही क्रॉस करता है ये लिक्विडेशन प्राइस इस लास्ट ट्रेडेड प्राइस को, वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट सेल हो जाता है। और जो मैंने मार्जिन दे रखे थे ना, ये मार्जिन कई लोगों को ऐसा लगता है कि मैंने यहाँ पर 9.9 यूएसडीटी लिख रखी है ना ये पोजीशनिंग में, तो मुझे 9.8 यूएसडीटी के ऊपर प्रॉफिट या LOSS होगा। ऐसा नहीं होता, मुझे मार्जिन के ऊपर प्रॉफिट या LOSS होता है, ठीक है। ये जो मार्जिन मैंने यहाँ ले रखा है इसके ऊपर प्रॉफिट या LOSS होता है, ये सिर्फ पोजीशनिंग है। इसको मैं जितना ज़्यादा बढ़ाता हूँ, मैंने 9 की जगह मान लेते हैं 20 कर लिया, ठीक है, तो मेरे यहाँ पर 3.9 यूएसडीटी हो गए हैं। मुझे प्रॉफिट या LOSS अभी भी इसी के ऊपर ही होगा। मार्जिन कितना भी आप लेते चले जाओ अंधाधुंध, मार्जिन और लेवरेज ये दो चीज़ें मेन होती हैं, ठीक है। मैंने जैसे इसे यहाँ 10 कर लिया कन्फर्म, अब मैं 10x leverage पे 1.985 की यूएसडीटी से मैं यहाँ पर ले सकता हूँ, बेसिकली जो पोजीशनिंग है वो ले सकता हूँ, ठीक है। लिक्विडेशन प्राइस देख सकते हो आप कितना करीब है, 10x leverage है ना ये, जितनी ज़्यादा लेवरेज उतना ही ज़्यादा लिक्विडेशन प्राइस और इस प्राइस के बीच में कम डिस्टेंस, और इन दोनों के बीच में जितना कम डिस्टेंस उतना ही ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट सेल आउट होके मेरा ये जो अमाउंट है उसको ख़त्म होने में उतना ही ज़्यादा रिस्क मेरा, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ futures trading काम करती है। एक 10 सेकंड का ब्रेक लेके मैं आपको अवेयर करना चाहता हूं crypto करेंसी में जो बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है आजकल उसके बारे में। टेलीग्राम पे लोग रैंडम इस तरीके की लड़कियों का फोटो लगा के इंटरनेट से गूगल से डाउनलोड करके कोट पैंट पहन के ऐसे फोटो लगा के लोगों को मैसेजेस वगैरह करते हैं और कहते हैं कि वो coindcx से, मुद्रेक्स से या फिर किसी तरीके के कॉइन स्विच कुबेर से, वजीरेक्स से, इन सब प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़े हुए हैं और आपसे फिर पैसे लेते हैं और आपको लगता है कि आप इन प्लेटफॉर्म्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा इस तरीके की कोई भी वेबसाइट, इस तरीके की कैसी भी कोई सी भी वेबसाइट हो, मुद्रेक्स क्लेम कर रही हो, कह रही हो कि मैं मुद्रेक्स के साथ हूं या वजीरेक्स के साथ हूं, coindcx के साथ हूं, कॉइन स्विच कुबेर के साथ हूं, तो वो किसी के भी साथ नहीं है, वो स्कैम है, फ्रॉड है, आपको बच के रहना है। अगर आपको crypto करेंसी में एक भी रुपए डालना है तो आपकी अपनी रिसर्च होगी, कौन सी ऐप आपको चुननी है। प्ले स्टोर, ठीक है, ये प्ले स्टोर ऐप है, गूगल प्ले स्टोर आपके फ़ोन में भी होगी, वहां पर जाकर coindcx आपको दिख जाएगा, ये coindcx ऐप है, ठीक है, आपको दिख जाएगा, एक सेकेंड, वजीरेक्स, ये वजीरेक्स ऐप है, ठीक है। इसके अंदर यहां पर मैं दिखा देता हूं डाउनलोड्स आपके 1 करोड़ से ऊपर डाउनलोड हैं। ये ऐप है, ये MUDREX मुद्रेक्स, ये है मुद्रेक्स ऐप, ठीक है। आपको यहां से आके डाउनलोड करनी है, प्ले स्टोर के अंदर आके ऐप को डाउनलोड करना है। किसी टेलीग्राम पे या किसी भी बंदे पे बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करना जो आपसे कहे कि मेरे को पैसे दे दो, टेलीग्राम से जुड़े हैं, ऐसा कुछ, कोई टास्क दे कि टास्क दे के इतना प्रॉफिट हो जाएगा, ऐसा कुछ हो जाएगा, टेलीग्राम, बिल्कुल आपको ये गलती नहीं करनी। प्ले स्टोर पे आके ये जो ऐप्स हैं आपकी अपनी रिसर्च होगी, coindcx, वजीरेक्स, कॉइन स्विच कुबेर, जो भी आपका मन करे, जो भी ऐप आपको सही लगे उसमें ऐप पे आके, प्ले स्टोर पे आके तब उसे डाउनलोड करना है, केवाईसी करानी है, तब आपको अपनी इन्वेस्टमेंट वगैरह करनी है। किसी पे भी बाहर वाले पे वेबसाइट्स पे ट्रस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, इस स्कैम से आपको बच के रहना है। जैसे मैंने यहाँ 10 ले लिया और 10x leverage ले रखी है तो मेरे इतने मार्जिन है।
ओरिजिनल मार्जिन इतने जा रहे हैं। अब अगर वहाँ पर मिनिमम सिक्स है, मैंने सिक्स की जगह यहाँ सेवन ले लिया तो इतने मेरे मार्जिन जाते हैं, ठीक है। मतलब जो क्रिकेटर है, जैसे एग्जांपल हम वही वाला पुराना लें, तो जो क्रिकेटर है वो तो सिक्स अपनी जगह लगाएगा या नहीं लगाएगा वो तो उसकी अपनी जगह है। जैसे डॉज है, ये ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा वो उसकी अपनी है मार्केट। यहाँ पर आप प्रेडिक्शन कर रहे हो बेसिकली। अब आप कितना अमाउंट लगाते हो वो आपकी पर्सनल चॉइस होती है पूरा, क्योंकि उसी अमाउंट के ऊपर आपको प्रॉफिट या LOSS भी होता है, ठीक है। तो लिक्विडेशन प्राइस और ये लेवरेज है, इनका सीधा सीधा डायरेक्ट कनेक्शन होता है। और आपके मार्जिन का बेसिकली मैं क्या कहना चाह रहा था, इन तीन चीज़ों का सबसे बड़ा रोल होता है। यहाँ पर ये जो पोजीशनिंग होती है वो बस एक कॉन्ट्रैक्ट लेने का अमाउंट होता है कि कॉन्ट्रैक्ट आपका बन रहा है, बिटकॉइन ऊपर जाना चाहिए या डॉज कॉइन ये जो है ये ऊपर जाना चाहिए, इसका मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट बना लिया एक सबूत के तौर पे कि मैंने यहाँ पर अपनी पोजीशनिंग ली है, सबूत है ये, ठीक है। और जितना ज़्यादा आप मान लेते हैं पोजीशनिंग जितनी ज़्यादा लेते हो, अब आप कहोगे पोजीशनिंग का फिर मतलब ही क्या है, पोजीशनिंग जितनी ज़्यादा उतना ही ज़्यादा, मतलब मैंने वही कहा था आपको, आप इतने पे इतने के ऊपर दस परसेंट प्रॉफिट कमाओगे तो वो अलग चीज़ होगी, और इतने के ऊपर दस परसेंट प्रॉफिट होगा वो एक अलग मैटर होगा। तो जितना ज़्यादा आप लोगे यहाँ पर, जैसे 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 पोजीशनिंग कितनी भी आप ले सकते हो, और इस तरीके के इस अमाउंट की भी, ये जो अमाउंट लिख के आ रहा है इस अमाउंट की भी आप यहाँ पर पोजीशनिंग ले सकते हो। अगर आप ऐसी पोजीशनिंग वगैरह लेते हो तो आप मुझे भी बता सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके से futures trading कुछ काम करती है। आपको प्रॉफिट या LOSS इस अमाउंट के ऊपर होता है। ये जो मार्जिन है ये 200 यूएसडीटी के ऊपर नहीं होगा, ये 20 यूएसडीटी के ऊपर प्रॉफिट या LOSS होगा। और अगर डॉज कॉइन, क्योंकि आपको पता ही है अगर आपने प्रेडिक्शन कर रखी है कि डॉज कॉइन ऊपर जाना चाहिए और आपका लिक्विडेशन प्राइस यहाँ पर है तो इसको ऊपर ही जाना चाहिए, ठीक है। अगर ये थोड़ा सा नीचे आता है तो यहाँ तक नीचे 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 बर्दाश्त हो जाएगा। जैसे इसके क्रॉस गया, क्रॉस करा तो कॉन्ट्रैक्ट सेल हो जाएगा मेरा, और जो भी पोजीशनिंग ले रखी होगी, ए, मार्जिन ले रखा होगा ना मैंने, वो सेल आउट हो जाएगा और ख़त्म, LOSS हो गया, ख़त्म। तो आप हमेशा चाहोगे कि ये नीचे रहे, लिक्विडेशन जो प्राइस है वो नीचे रहे, ठीक है। जैसे जैसे मेरा लेवरेज बढ़ रहा है लिक्विडेशन प्राइस ऊपर आ रहा है, और ये जैसे डॉज कॉइन थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हुआ तो तुरंत ही LOSS हो जाता है। तो इस तरीके से कुछ futures trading काम करती है। अगर अभी भी आपका कोई सवाल है तो पूरी futures trading से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी हैं, वो मैंने आई बटन में दे दी हैं, आप ज़रूर उन्हें भी देख सकते हो। बाकी इतना ही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।